में इस वीडियो में जो यहां तो लेखनें से पहले लाइक कर दिजये आपको बताएंगे उनके ऐव कम ऍश्यू के बारे मीशले स्टार्ट करतें सबसे पहले आपको बता दे हैं इस तरीके से आप जानते से पहचान की मौताज नहीं है आप उन्हें अच्छी तरह से जानते होंगे तो यहीं हम बात करने वारे हैं आखिर उनका अपकमिंग शो कौन सा होने वारा है जहां तक खबरों की माने तो कौसोटी जिंदगी के सीजन 3 की भी खबरे लगातार सुर्ख्यों में बनी हुई है तो वहीं कुछ रंग प्यार के ऐसे भी शो की खबरे लगातार आ रही है कि इसका सीजन 2 स्टार्ट होने वारा है तो इन दोनों में ही में लेड में नजर आई थी एरिका फैनांडीज तो वहीं बात करें खत्रों के खिलाड़ी को लेकर जी हां सीजन 11 की खबरे जोरो सोरो से चल रही है इस टाइम पर तो यहां पर भी इनको नॉमिनेट किया गया है जीहां इनका नाम सामने आ रहा है आफर गया है एरिका फनड़ीज प्रोमो देखने को मिल सकता है जहां तक खबरो की माने तो कंटेस्टेंट से लगबग कुछ फाइनल हो ही चुके हैं और बाकियों के पास प्रपोजल जा रहा है देखने वाली बात होगी तो इसको लेकर खबर आ रही है कि अप्रेल के महीने में आपको इस शो का प्रोमो दे सकता है जहां तक खबरों की माने तो कंटेस्टेंट से लगबग कुछ फाइनल हो ही चुके हैं और बाकियों के पास प्रपोजल जा रहा है देखने वाली बात हो कि कौन इस शो को साइन करता है और कौन नहीं सुझान होने के बाद ही खत्रों के खिलारी सीजन 11 आपको देखा जाए तो 70% चांस है कि एरिका फैनेंडी से सो को साइन्स जरू करेंगी क्योंकि देखा जाए तो वह हर तरीकी के करेक्टर अभी तक कर चुकी है अपनी जर्नी में सो ऐसे में खुद को रियालेटी शो में लाना खत्रों के खिलारी से अच्छा मौका और कोई नहीं देखना चाहते हैं अपनी कमेंट्स के जरीए अपनी राय जरूर बताईए गाड़े टेलिवीजिन के इसी लेटिश्ट अपडेट्स पाने के लामार चानल को सब्सक्राइब जरूर करना एंड थैंक्यों फॉर वाचिंग